बड़ी खबर आपको बता दें, बड़ी खबर इस सुवक्त की प्येम नरेंद्र मोधी के ट्वीट से जुड़ी हुई लॉक्डाउन पर प्येम मोधी का ट्वीट सामने आया लॉक्डाउन को कई लोग गंभीरता से नहीं ले रहे हैं ये भी कहना है प्रधार मंत्री नरेंद्र मोधी का लॉक्डाउन को गंभीरता से ले देश परिवार को बचाएं इससे उपर कुछ नहीं है नियम कानूरों का पालन करें लॉक्डाउन में साफ तोर पर मतलब इसका ये है कि बेना जरूरी किसी काम के घर से बाहर ना निकला जाए अब ट्वीट देखिए लॉक्डाउन को अभी भी कई लोग गंभीरता से नहीं ले रहे चलिए अमित दूबे हमारे समवादाता हमारे साथ जुड़े हुए है अमित आप से ये जानना चाहेंगे अभी अभी पीम नरेंद्र मोदी का ट्वीट आया है उन्होंने कहा है कि लॉक्डाउन जो है उसको गंभीरता से कुछ लोग नहीं ले रहे है उन्होंने हिदायत लोगों को भी दी है कि लॉक्डाउन का पालन किया जाए राजियस सरकारों को भी हिदायत दी है तो क्या लगता है आपको कि वाकिए आपने कहा कि जिस तरीके से लोग सेल्फ मोड में है मतलब सौते कॉपरेट कर रहे हैं खुद लेकिन आपको लगता है कि परदान मंतली आप जिस तरीके से बात कही है तो बहुत बड़ा तपका ऐसा भी है जो कॉपरेट नहीं कर रहा है जी मिनकों देखिए साथ तोर पे कुछ ऐसे प्राइवेट कर्ब चारी है कुछ ऐसे प्राइवेट संस्ताने जो की खुले हुए है ऐसे में लोगों की वहाँ पर ड्यूटी करना मजबूरी है और उस ड्यूटी के वज़े से वो कही ना कहीं बाहर निकलने को मजबूर है अब ऐसे में जब तक वो संस्तान इस चीज को कॉपरेट नहीं करते लोगों की मजबूरी है कि लोग किस तरह से अपने आपको सुरक्षित रखे प्रधान मंत्री की बात करें दिली सियम की बात करें यूपी के मुख्य मंत्री योगी आदितिनाथ की बात करें लगातार रिक्वेस्ट कर रहे हैं लेकिन उसके बाब जूद भी कुछ लोग जो हैं इसे लेके अपने आपको सवाल नहीं पा रहे हैं लोग कॉपरेट नहीं कर रहे हैं और खास तोर पे जो आटो या इरिक्षा या इस तरह चीजे जो बैन है वो भी इका दुका चलती हुई दिखाई दे रही है ऐसे में पुलिस का सवाल पूछना लाजमी है कि आखिरकार वो ऐसी महामारी के समय में भी घर से बाहर क्यों निकल ले हैं तो बहुत सारी चीजे ऐसी हैं जो देखने को मिल नहीं है